नमस्कार मैं क्रेशना सोनी मेरे चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ आज हम बनाने जा रहे हैं सामरवड़े सामरवड़े बनाने के लिए मैंने यह उड़त की दाल लिए जिसे 5-6 गंट भिगो दिया है और अच्छे से दो कर पानी निकाल दिया है और यह मैंने चामल हैं जिनने भी मैंने बिगो कर पानी निकाल दिया है और अच्छे से साफ कर लिए है मैंने एक कटोरी दाल ली थी और धाई कटोरी मैंने चामल लिए थे अब मैं और इसमें डालने के लिए सामरवड़ों में डालने के लिए डाल मिर्च पाउडर है और सोप है धनिया है औ पानी मट डालना अगर आप जयता पानी डालोगी तो हमारा गूल है जो पतला हो जाएगा आप कोशिस करना बिना पानी डाल कर पीसने की अगर नहीं पीसे तो दोनों को मिक्स करके पीस लेना इस तरह और अच्छी बारिक पीस यह और चाउल पीस लिए आप कम से कम पानी डालने की कोशिश करना अगर ज़्यादा पानी डालोगे तो अपना घुल पतला हो जाएगा यह मैंने तेल लिया है तलने के लिए मैं गेस ओन कर देती हूँ जब तक हमारा तेल गरम हो जाए यह मैंने रिफाइंड ओल लिया है अब मैं इसमें नमक डाल दूँगी नमक आप स्वादन सा डाली मैंने इसमें देड़ चमच नमक डाल दिया है और एक चमच सोप डाल दिया एक चमच दनिया पाउडर दिया और एक चमच लाल मिर्च पाउडर दिया अगर आप लोग कम खाते हैं तो कम डाल दीजिए और यह मेने सामर बड़े बरनानी की मसीन है, इससे मैं सामर बड़े बरनाओंगे, लेते की अच्छे से मिला लेगे, इससे अच्छे से फेट लेजिए, इस तरह अच्छे से फेट लेजिए, ताकि अच्छे से मिल जाए, सारे इसको बेटल को हम साची में डाल लेगे, इस तरह हम साची में डाल लेगे यह हमने बेटर भठ लिया है इसके अंदर साची के अंदर और टेल हमारा गरम हुए है ना जाद तेज गरम और ना कम गरम यह रहिए अब इस तरह दब दब कर हम बड़े निकालेंगे इस तरह और इस तरह हम हमारे बड़े गण Cand Candice मीडियम चर्फार पर शिकने दीजिए आकि अंदर से अच्छी इकाले जाए मैंने ङेस फूल कर दिये और फूल मैंने फूरदे मीडियम रखती thma अब मैंने गेस फूल कर दिये और अच्छी से लाल अब आपक चुके हैंगी अब मेने निकाल लो अच्छे से त्राई हुए हम्मेने निकाल लो और निकाल कर आप इसे सामर और नारियल की चक्टनी के साथ खा सकते हैं देखिये हमारी सामबर बड़े बनकर तईयार है आप इसे सामबर से खा सकते हैं दाल सामबर से और नारियल की चटणी से खा सकते हैं और अगर आपको मेरी रेशीपी पसंद आई हो तो आप मेरी चैनल को सस्क्राइब करे और लाइक करे थेंक यू